नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, paper hacker में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज जो देखने वाले हैं वो हमारा हो जाएगा बीए पार्ट वन का nd semester है ये, History का लेक्चर नंबर रहने वाला है फोर, ठीक है। इससे पहले थ्री लेक्चर मैंने आपको डाल रखे हैं। पहला हमने देखा था तुर्कों का उदय, ठीक है। उसके बाद हमने देखा था कौन सा, उसके बाद जो आया गुलाम वंश, हमने ऐबक के बारे में देखा, ठीक है। उसके बाद हमने क्या देखा, जो गुलाम वंश का ही अंतिम जो जो कह सकते हैं थर्ड शासक होता है इल्तुतमिश, उसके बारे में देखा। आज हम उसकी बेटी के बारे में देखने वाले हैं। इल्तुतमिश की बेटी जो होती थी रजिया सुल्तान, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनता है। आपको पता है यह प्रथम सुल्तान थी, है ना। प्रथम सुल्तान किसे कहते हैं, प्रथम सुल्तान अंतिम शाह किसे कहा जाता है, रजिया सुल्तान को कहा जाता है। प्रथम महिला सुल्तान कौन थी, तो वह हो जाती है रजिया सुल्तान, ठीक है। तो इसके बारे में अच्छे प्रकार से देखना है, यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो बढ़ते हैं क्वेश्चनों की ओर, ठीक है। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर ठोक देना है, पीडीएफ डाउनलोड करना है तो कर लेना, ठीक है, क्योंकि पीडीएफ बिना डाउनलोड करे आपको रिवाइज करने में बहुत दिक्कत होने वाली है, ठीक है। तो पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना है। चलो अभी आ चुके हैं हम, ठीक है, हम आ चुके हैं रजिया सुल्तान पर। तो बढ़ते हैं क्वेश्चनों को देखते हैं। रजिया सुल्तान, पहली बात रजिया सुल्तान पूरा नाम लिख दो जो कि याद रहे कि प्रथम महिला सुल्तान थी, है ना। तो रजिया सुल्तान, रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? रजिया सुल्तान बेटी की बात करें तो बेटी किसकी थी? इल्तुतमिश की थी। इल्तुतमिश की, इल्तुतमिश की जो बेटी हो जाती है वो हो जाती है रजिया सुल्तान। इल्तुतमिश खुद किसे बैठालता है? रजिया सुल्तान को बैठालता है। और कह सकते हैं ये प्रजा, सैनिक और सभी की सहमति से ये उस पर बैठती है, मगर कुछ जो होते हैं उनको ये राज नहीं होता है। इसके बारे में हम डिटेल में आगे देखते रहेंगे, ठीक है। तो बढ़ते हैं गुलाम वंश के बारे में। रिवाइज क्या करना, अगर आपने पहले का पढ़ा होगा तो बिल्कुल आपको याद होगा, है ना। पहले का पढ़ा होगा तो बिल्कुल आपको याद होगा। पहला शासक कौन था गुलाम वंश का? कुतुबुद्दीन ऐबक। अंतिम कौन था? कैमूर्स, ठीक है। कैमूर्स किसका बेटा था? कैकुबाद का। कैकुबाद किसका बेटा था? बलबन का, ठीक है। बलबन से पहले कौन शासक बना था? बलबन से पहले शासक जो था वो नसरुद्दीन था, ठीक है। नसरुद्दीन टोपी सीकर जीवन यापन करता था, ये हमने पहले सब कुछ देख रखा है, ठीक है। और जो गुलाम वंश का शासनकाल है ये हम देख लेते हैं। गुलाम वंश का शासनकाल जो होता है बारह सौ छह से लेकर बारह सौ नब्बे तक होता है। मैंने कह रखा है छह को उल्टा कर देना नब्बे बन जाएगा, ठीक है। तो बारह सौ छह से लेकर बारह सौ नब्बे तक तुम्हारा क्या होता है, ये गुलाम वंश का कार्यकाल होता है। अब बात करते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन जो है वो है रजिया ने भारत पर कितनी वर्ष शासन किया था? ये क्या हो रहा है भाई, बिल्कुल बताइएगा, थोड़ा सा रुकिएगा, ये लाइट दिक्कत कर रही है थोड़ी सी, ठीक है।
बताएगा भाई, रजिया ने भारत पर कितने वर्ष शासन किया था? कैसे याद करें? मैंने आपको बता रखा है गुलाम वंश का जो प्रथम शासक था वो कौन था? ऐबक। ठीक है, ऐबक की मृत्यु कैसे हुई? घोड़ी से गिर की हुई। कैसे? घोड़े से कर दो, घोड़ी से मत करो, घोड़े से, ठीक है। घोड़े से गिरकर क्या होती है? इसकी मृत्यु होती है। और गेम कौन सा होता है? गेम होता है चौगान। चौगान घोड़े के चार पैर, चार से चौगान, चार वर्ष के बाद मृत्यु। सुल्तान भी कितने वर्ष रहेगी? चार, चार वर्ष। सब कुछ क्या रहेंगे? चार वर्ष। तो यहाँ पर रजिया सुल्तान कितने वर्ष तक रही थी भाई? चार वर्ष तक ही रही होगी। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, रजिया के पतन का कारण क्या था? रजिया के जो पतन है उसका कारण क्या था? उसका महिला होना, गुलाम सरदारों की महत्वाकांक्षा होना, या फिर सैन्य दुर्बलता होना, या फिर कठोर शासन नीति होना। तो इसका जो कह सकते हैं पतन का कारण था वो था उसका महिला होना, है ना। ये तो बिल्कुल इजी है, क्या था उसका? महिला होना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट को देखा है रजिया तथा अल्तुनिया का वध कब हुआ था? अब कह सकते हो रजिया अल्तुनिया है कौन? रजिया का जो पति है वो कौन है? अल्तुनिया है। रजिया की शादी जो होती है वो अल्तुनिया से होती है। इन दोनों का वध कौन कर देते हैं? जो कह सकते हैं एक प्रकार से डाकू वगैरह, है ना, या आतंकवाद टेररिस्ट भी कह सकते हो, ठीक है। वो क्या कर देते हैं? इनका वध कर देते हैं। टेररिस्ट मत कहो, टेररिस्ट तो विदेश के होते हैं, मगर यहाँ तो इन्हीं के, इन्हीं के अंदर के ही थे सब कुछ, ठीक है। तो डाकू के भेष में आए थे और इसकी मृत्यु कर दी गई थी। तो बात करते हैं रजिया तथा अल्तुनिया का वध कब हुआ था, बताइएगा। बात करते हैं 1238 में, 1240 में, 1242 में, 1245 में। एक बात बताइएगा, महिला है तो उसे आप क्या कहोगे? भाई ये सुल्तान बनने के लायक है, चल यहाँ से, है ना, चल यहाँ से। चा तो चा से चार ही याद रखना, चार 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 सब बनता चला आ रहा है, तो ये भी 40 में, ठीक है, कहां पर? 40 में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। रजिया ने कबीर खां, रजिया ने कबीर खां अयाज को सूबेदार नियुक्त किया, कहां का? लाहौर का, मुल्तान का, ग्वालियर का, या फिर भटिंडा का? बात राइट आंसर बताइएगा कौन सा होगा। राइट आंसर तुम्हारा कौन सा रहने वाला है? रजिया ने कबीर खां, अच्छा कबीर खां देखा, ठीक है। रजिया ने कबीर खां अयाज को सूबेदार नियुक्त किया था, कहाँ का? तो वह हो जाता है लाहौर का। कहाँ का? लाहौर का सूबेदार नियुक्त किया था रजिया ने कबीर खां के लिए, ठीक है। तो आप कह सकते हो इस प्रकार से याद कर लो कि जो कबीर हैं, कबीर जो होते हैं ना, कबीर, आपको पता है मगर वाराणसी में जन्म हुआ था कबीर, कबीर कबीर जो थे वो एक प्रकार से कह सकते हैं संत थे, वो कोई भी लोहा लेना नहीं चाहते थे, मगर ये अपोजिट कोई कबीर है तो वो क्या करेगा, लोहा लेना चाहेगा, तो लोहा से लाहौर, इस प्रकार से याद से कर सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दे रखा है तुम्हारा जमालुद्दीन याकूत जम, जमालुद्दीन याकूत को रजिया ने किस पद पर नियुक्त किया था? ये आपको बताना है। जमालुद्दीन याकूत को रजिया ने किस पद पर नियुक्त किया था? अमीर ए शिकार, और फिर दे रखा है तुम्हारा सिपहा शालार, अमीर ए आखुर, या फिर खलीफा। राइट आंसर क्या होगा? जमालुद्दीन, जमालुद्दीन याकूब को रजिया ने किस पद पर नियुक्त किया था? फटाफट कमेंट बॉक्स में छाप देना है, ठीक है। फटाफट क्या करना है भाई, कमेंट बॉक्स में छाप कर देना है। तो यहां रखा है जमालुद्दीन, जमालुद्दीन याकूब को रजिया ने किस पद पर नियुक्त किया था? तो वह हो जाता है अमीर ए आखुर। कौन था? अमीर ए आखुर के पद पर नियुक्त किया था। ये अटपटे क्वेश्चन है, ठीक है, कोई बात नहीं, इनको याद कर लेना किसी न किसी प्रकार से। जमालुद्दीन, जमालुद्दीन याकूब को रजिया ने किस पद पर नियुक्त किया था? तो इसके बारे में याद रखना, अमीर ए आखूर पे। किस पे? अमीर ए आखूर के पद पर नियुक्त किया था। इसकी ट्रिक नहीं है, बाकी बहुत सारे के बाकी इसकी ट्रिक ही बना रखी है मैंने, ठीक है, जो आपको याद हो जाए। कुछ जो अटपटे क्वेश्चन है उसकी ट्रिक नहीं बना पाया हूँ, कोई बात नहीं, ठीक है। बात करते हैं उनकी ट्रिक आप बना लेना, एक ही है बस ये। बात करते हैं रजिया ने सिंहासन प्राप्त करने के लिए अपने पति को, पति की बसीयत, सॉरी पति नहीं होगा पिता होगी, ठीक है, अपने पिता की वसीयत का किस प्रकार उपयोग किया था? रजिया ने सिंहासन प्राप्त करने के लिए अपने पिता की वसीयत का किस प्रकार उपयोग किया था, ये आपको बताना है। शत्रुओं का दमन करके, मस्जिद में लाल वस्त्र पहनकर अपील करके, या फिर विद्रोह करके, या शत्रुओं से मित्रता करके। राइट आंसर क्या होगा? रजिया ने सिंहासन प्राप्त करने के लिए अपने पिता की वसीयत का किस प्रकार उपयोग किया था? तो मस्जिद में लाल वस्त्र पहनकर अपील की थी। क्या? मस्जिद में लाल वस्त्र पहनकर अपील की थी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ये तो इजी इजी है, आराम से याद हो सकता है। आगे बढ़ते हैं, किसके काल में राजतंत्र और तुर्क सरदारों के मध्य संघर्ष प्रारंभ हो गया था? किसके शासनकाल में राजतंत्र और तुर्क सरदारों के मध्य संघर्ष स्थापित हो गया, संघर्ष प्रारंभ हो गया था? बलबन के, ऐबक के, रजिया के, इल्तुतमिश के। आपको पता है जब जो रजिया सुल्तान बनी थी तो वहां के जो लोग हुआ करते थे, कुछ कह सकते हैं अपोजिट पार्टी के, वो इसे सुल्तान बनाना नहीं चाहते थे। कुछ जो कठोर नीति के तो वो नहीं बनाना चाहते थे कि ये महिला है, तो इसलिए वहां के जो लोग थे उन्होंने क्या हुआ, विद्रोह स्टार्ट हो गया। तो कह सकते हैं राजतंत्र के खिलाफ और तुर्क सरदारों के मध्य यहाँ पर संघर्ष स्टार्ट हो जाता है, तो वह हो जाती है Razia Sultan. Right answer option number सा रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, किस अभियान के बाद इल्तुतमिश ने रजिया को अपना उत्तराधिकारी घोषित किया था। मैंने बताया था ना कि इल्तुतमिश ने ही खुद रजिया सुल्तान को उत्तराधिकारी नियुक्त किया था। कौन सा युद्ध था, कौन सा अभियान था, ये आपको बताना है। मालवा का, ग्वालियर का, चित्तौड़ का या फिर आगरा का, बताइएगा। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कहाँ का, ग्वालियर का। कहाँ का भाई? ग्वालियर का हो जाता है। कहाँ का हो जाता है? ग्वालियर का हो जाता है। ठीक है, तो बात कैसे याद करें, रजिया को सुल्तान बना रहे हैं कौन? इल्तुतमिश। इसका मतलब इनका कोई बेटा नहीं होगा, है ना, कोई बेटा नहीं होगा। इस प्रकार से याद करो कि कोई बेटा नहीं होगा इनका। अब जब बेटा नहीं होगा तो भाई कौन होंगे फिर? ग्वाल होंगे, है ना। ग्वाल कह सकते हैं कि उनके रखवाले, है ना, इधर उधर ग्वाल मतलब कैसे कृष्ण के ग्वाल थे, उसी प्रकार के रजिया के भी ग्वाल होंगे, तो उनको तो बना नहीं सकता, तो बनाया किसको? रजिया को। तो कह सकते हैं कौन से अभियान के बाद, तो ग्वालियर के अभियान के बाद रजिया सुल्तान को उत्तराधिकारी घोषित कर दिया गया था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखो, रजिया की हत्या कब हुई? वही रिवाइज हो गया फिर से दोबारा। रजिया की जो हत्या थी वो कब हुई थी? अभी हमने क्या देखा था, चल यहां से, है ना, देखा था ना कि लड़की है तो चल यहां से, तो भाई 1240 में। रिवाइज क्वेश्चन है। आगे देखो, रजिया के सुल्तान बनने में किसका सहयोग था? जो रजिया सुल्तान बनी थी उसके सुल्तान बनने में किस किस का सहयोग था आपको बताना है। जनता का, अधिकारियों का, सेना का, ये सभी का। जब इल्तुतमिश खुश तो सब खुश, तो जनता का भी होगा, अधिकारियों का भी होगा, सेना का भी होगा। तो राइट आंसर क्या होगा? इन सभी का होगा। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर द हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखना है। यहां दे रखा है, यदि रजिया स्त्री ना होती तो उसका नाम भारत के महान मुस्लिम शासकों में लिया जाता। किसका कथन है? ये बिल्कुल एल बना हुआ है, है ना, लल्लू बना हुआ। तो बात करते हैं, एक बात बता, जब स्त्री ही है, है ना, जब स्त्री है तो उसे इंसान में चेंज कर देगा क्या? मतलब मनुष्य कह सकते हैं पुरुष में चेंज कर देगा क्या तू है? तो ये दे रखा है, यदि रजिया स्त्री ना होती, बंदा कह रहा है रजिया स्त्री ना होती तो उसका नाम भारत के महान मुस्लिम शासकों में लिया जाता। किसका कथन है? अरे भाई तू है कौन? एल बना हुआ है, हैं? लड़की को वैंच कौन बना देगा? लड़की को क्या बना देगा ये? लड़की को बना देगा भाई पुरुष, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? एल। एल याद रखना कि बंदा एल बना हुआ है बिल्कुल ये, ठीक है। तो ये कह रहा है, तो कौन हो जाएगा? एल फिस, एल फिंस्टन। कौन हो जाएगा? एल फिंस्टन, बिल्कुल आपको याद रहने वाला है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है रजिया किसके समर्थन से दिल्ली की आ, आ, शासिका बनी, ठीक है। रजिया किसके समर्थन से दिल्ली की शासिका बनी? सरदारों की, अमीरों की, जनता की या फिर डाटू डाकुओं की? राइट आंसर बताएगा कौन सा राइट होगा। रजिया किसके समर्थन से दिल्ली की शासिका बनी?
हैं? अच्छा बनी तो भाई जनता के सहयोग से बनी थी। किसके? जनता के सहयोग से बनी थी। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? देखा है अल्तुनिया और रजिया की हत्या किसने कर दी थी? बहुत इंपॉर्टेंट, मैंने बताया था ना कि वहीं के लोग थे और डाकू के भेष में आए थे और इनके इन दोनों की मृत्यु कर दी थी, अल्तुनिया की और इसके इसका पति हो जाता है, रजिया उसकी पत्नी थी। इनकी हत्या कौन कर देते हैं? डाकू के रूप में कर दी जाती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? डाकुओं ने की थी। आगे बढ़ते हैं, मध्यकालीन भारत की प्रथम महिला शासक थी। अरे मध्यकालीन इतिहास तो पढ़ ही रहे हैं हम, ठीक है। तो इसकी प्रथम महिला जो शासक हो जाती है वो कौन आती है? रजिया सुल्तान हो जाती है। इसकी तो कोई बात ही नहीं है, है ना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, दिल्ली की प्रथम और अंतिम मुस्लिम शासिका कौन थी? वही बात फिर हो गई, तो बात करते हैं कौन थी? रजिया सुल्तान थी, है ना। आगे देखते हैं, रजिया दरबार में क्या पहनकर आने लगी थी? रजिया जब दरबार में आई थी तो क्या क्या पहनकर आने लगी थी? कुब्बा कोट, या फिर कुब्बा को क्या कहते हैं? कोट कहा जाता था पहले, ठीक है। बात करते हैं कुल्हा को टोपी कहा जाता था, आ और बा दोनों, या फिर जर्सी। अरे भैया जर्सी का नाम तो उस समय था ही ना। तो बात करते हैं ऑप्शन नंबर बा और ऑप्शन नंबर आ। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? आ और बा दोनों। कुब्बा पहन के आती थी और कुल्हा पहन के आती थी। कुब्बा टोपी कोट को कहा जाता था और कुल्हा जो था वो टोपी को कहा जाता था। आगे बढ़ते हैं, रजिया ने सुल्तान बनने के बाद कौन सी उपाधि ली थी? जो रजिया थी उसने सुल्तान बनने के बाद कौन सी उपाधि ली थी? पहला दे रखा है उतमत उल निसा, फिर दे रखा है तुम्हारा अमीर मोनी, अ, अमीर मोमिनीत, फिर दे रखा है नासिर ए निसा, और दे रखा है तुम्हारा उदमत उल निस्बा। तो बताओ राइट आंसर क्या होगा? रजिया ने सुल्तान बनने के बाद कौन सी उपाधि ली थी? तो वो हो जाती है उतमद उल निस्वा। वाह, है ना, क्या कहोगे? कोई लड़की बैठेगी सिंहासन पे, वाह क्या बात है, है ना, वाह क्या बात है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा। पहली बैठी थी तो सारी महफिल क्या कर रही थी? वाह क्या बात है, है ना। तो किसको बैठा ला? रजिया सुल्तान को। राइट आंसर वाह, वाह कहां छुपा होगा? वाह, देखो वाह, है ना, वाह। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा क्या हो जाएगा? उतमद उल निस्वा। राइट आंसर देखिएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इल्तुतमिश के शासनकाल के सिद्धांत का पालन किसने किया? जो इल्तुतमिश था उसके सिद्धांत का पालन किसने किया था? तो वह किया था किसने? उसकी बेटी रजिया सुल्तान ने, क्योंकि यही तो बैठेगी उसके बाद। आगे देखो, फिर देखा है तेरह अक्टूबर 1940 को निम्न में से किसकी हत्या हुई थी? वही बात फिर हो गई।
तेरह अक्टूबर 1940 को निम्न में से किसकी हत्या हुई थी? एक चाटा मारा और ये खत्म हो गई कौन? अल्तुनिया और रजिया की। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा। पूछ ले रजिया का पति कौन था तो अल्तुनिया, अल्तुनिया की पत्नी कौन थी तो रजिया। तो यहाँ पर हमारा टॉपिक होता है रजिया, वो खत्म हो जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से बस ये बनेगा कि भाई दिल्ली की प्रथम और अंतिम शासक कौन थी, तो ठोक देना कौन, रजिया सुल्तान। और बाकी जो बचा वो यहाँ पर मैंने पढ़ाई दिया, ठीक है। तो फ्रेंड वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना। अगर आप पीडीएफ डाउनलोड नहीं करोगे तो पहले का जो डीपली पढ़ाया है, ठीक है, जो ट्रिक बताई है, अगर कहीं बाहर से लोगे आप तो आपको प्रॉब्लम होने वाली है, क्योंकि यहाँ से सीरीज बाई ट्रिक चल रही है, दूसरी कहीं से बुक लोगे तो आप परेशान हो जाओगे ट्रिक कौन सी कहाँ लगी थी, ठीक है। तो इसलिए आप क्या है सीरीज बाई यही खरीद लेना, ज़्यादा के नहीं, बहुत कम पैसे रखे हैं लोगों ने, ठीक है, जो है सर उन्हें बहुत कम पैसे रखे हैं, मतलब फ्री आपको पोस्ट करो तो ऐप डाउनलोड कर लेना, ऐप फ्री मिल जाएगा आपके लिए, ठीक है। तो बात करते हैं, आराम से पढ़ सकते हो, लाइक शेयर सब्सक्राइब ठोक देना, ठीक है, बेल आइकन को प्रेस कर देना, डाउनलोड जरूर कर लेना, क्योंकि अदर बाई करना फिर मेरी गारंटी नहीं है कि आपके नंबर कितने आए, क्योंकि भाई सीरीज बाई करना है, जैसे हैं वैसे ही आपको मिलेंगे। इधर आंसर होगा एक साइड में, ठीक है, एक साइड में उसका आंसर होगा, ट्रिक बना बनाकर जैसे मैंने बनाई है ट्रिक, उन्हीं उन्हीं ट्रिकों को माइंड में रिवाज करते हुए पढ़ते रहना है, ठीक है। लाइक शेयर सब्सक्राइब ठोक देना। तो फ्रेंड्स जय हिंद जय भारत, अच्छा प्यार देना वीडियो के लिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, ठीक है। जय हिंद जय भारत, शेयर जरूर कर देना।